हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। सो बच्चों, एक बड़ी खबर आ रही है। cbse के तरफ से एक निर्देश जारी किया गया है जिसमें ये बताया गया है कि स्कूल की टर्म परीक्षा और Unit Test देने के बाद ही स्टूडेंट्स CBSE Board परीक्षा 2021 दे सकते हैं। यह वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा Important रहने वाली है, तो आप पूरा शुरू से अंत तक देखते रहें। चलिए पूरे न्यूज़ को हम देखते हैं।
बच्चों, आप किसी भी सवाल में अटक गए हो या आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है तो बस आपको उस क्वेश्चन का फोटो लेना है, क्वेश्चन को क्रॉप करना है और पाँच सेकंड के अंदर आपको उस क्वेश्चन का video solution मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, cbse का हो, UP, Bihar, Maharashtra, Rajasthan, MP या किसी भी अदर बोर्ड का हो, चाहे IIT-JEE, NEET या Class 6 से 12 तक का सवाल हो, इन सब का जवाब मिलेगा Doubnut App पर। या फिर कोई भी subject हो, physics, chemistry, maths, biology, आपको सभी सवालों के जवाब मिलेंगे Doubnut App पर। साथ ही डाउटनट पर क्लास नौवीं से बारहवीं के बच्चों के लिए चल रही है English और Hindi Medium में Live Classes, यानी अब पूरी पढ़ाई होगी Doubnut App पर। 3 Crore से भी ज़्यादा बच्चे Doubnut App पर पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप भी जाइए और Doubnut App को इंस्टॉल कीजिए।
सो यहाँ पे दिया गया है कि स्कूल की टर्म परीक्षा और Unit Test देने के बाद ही छात्र बोर्ड परीक्षा में शामिल हो पाएंगे। cbse ने इसको लेकर निर्देश जारी कर दिया है। बोर्ड की माने तो जो छात्र लॉकडाउन परीक्षा में शामिल नहीं हो पाए हैं उनकी स्कूल द्वारा दोबारा परीक्षा ली जाएगी। यह परीक्षा ऑफलाइन स्कूल में ली जाएगी। बोर्ड की माने तो हर छात्र को प्रथम टर्म परीक्षा और Unit Test देना अनिवार्य है। सो ये आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा Important है कि जो भी बच्चे अभी अपनी टर्म वाइज जो परीक्षा है या फिर जो भी टेस्ट वगैरह जो स्कूल में ऑनलाइन अभी कंडक्ट करवाया जा रहा है, तो अगर बच्चे वे नहीं दे रहे हैं तो उनकी फिर ऑफलाइन टेस्ट या फिर एग्जामिनेशन होंगी, उसके बाद ही वे बोर्ड परीक्षा दे सकते हैं। इसके बाद आगे दिया गया है कि बिना इसके छात्र का वार्षिक बोर्ड परीक्षा का रिजल्ट तैयार नहीं हो पाएगा, क्योंकि दो टर्म परीक्षा और दो Unit Test लिया जाता है। इन चारों में दो परीक्षा में बेस्ट अंक आते हैं तो वह उनके अंक वार्षिक परीक्षा के रिजल्ट में जुड़ते हैं। इसके बाद यहाँ पे एक और न्यूज़ है जिसमें अटेंडेंस को लेके बताया गया था कि 15% इस बार हम लोग को छूट मिला है अटेंडेंस में। तो इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है, आपने अगर नहीं देखा हुआ होगा तो डिस्क्रिप्शन पे मैं लिंक दे दूंगा, आप इस वीडियो को भी जाके देख सकते हो। सो ये न्यूज़ था। इसके बाद नीचे और भी कुछ चीज़ें लिखी हुई है, लेकिन जो मेन हम लोग का यहाँ पे बात था कि जो हमारी स्कूल की टर्म परीक्षा है और जो Unit Test अभी ऑनलाइन फ़िलहाल अभी जो है स्कूलों में से लिए जा रहे हैं, तो वो सारे आप लोग मिस ना करें। अदरवाइज़ फिर से आप लोग की ऑफलाइन परीक्षा होगी या फिर ऑफलाइन Unit Test होगा। जब तक कि आप ऑफलाइन Unit Test या फिर एग्जामिनेशन नहीं दे देते हो जो टर्म वाइज होता है, तब तक बोर्ड परीक्षा में आपको बैठने की अनुमति नहीं दी जाएगी। सो आज के लिए बस इतना ही। और भी लेटेस्ट अपडेट इसी तरह से पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। Thank you.